आइए सुनते हैं आज की नई कहानी। कहानी का मजा लेने के लिए इसे पूरा सुनिए। मनोहर और रेशमा की नई नई शादी हुई थी और रीति रिवाज के अनुसार मनोहर अपनी पत्नी को लेकर पहली बार अपनी ससुराल गया हुआ था, जहां रेशमा की छोटी बहन रश्मि ने मनोहर की बहुत खातिरदारी की। नए नए दामाद की सेवा में रश्मि ने कोई कसर नहीं छोड़ी। मनोहर और रश्मि के बीच हंसी मजाक भी बहुत हुई और रश्मि ने मनोहर का दिल मोह लिया। अब मनोहर के दिल और दिमाग में बस रश्मि का ही चेहरा था। मनोहर रश्मि के साथ हम बिस्तर होना चाहता था, पर नई नई शादी होने के कारण बीवी का डर भी था और कुछ समय के लिए उसने अपने अरमान दिल में ही दबा लिए। शादी को भी अब कुछ समय बीत गया था और रेशमा भी अब प्रेग्नेंट थी। मनोहर भी बहुत महीनों से अब भूखे शेर की तरह तड़प रहा था। तभी घर के कामकाज के लिए रेशमा ने अपनी छोटी बहन रश्मि को अपनी ससुराल बुला लिया और रश्मि आ गई। रश्मि को देख देखकर मनोहर की भूख अब और भी ज्यादा बढ़ने लगी और वो कामुकता से भर उठा। अब वो रश्मि के नजदीक जाने के बहाने खोजने लगा। रोज शाम को खाना खाने के बाद मनोहर, रेशमा और रश्मि तीनों मिलकर टाइम पास के लिए लूडो खेलते और आपस में हंसी मजाक करते और रश्मि मजाक मजाक में मनोहर को छू लेती, जिससे मनोहर का मन और भी ज्यादा उत्तेजित हो उठता। मनोहर का मन हसीन साली रश्मि में रमने लगा और धीरे धीरे मनोहर रश्मि से नजदीकियां बढ़ाने लगा। मनोहर रश्मि को छूने का कोई भी बहाना अपने हाथ से नहीं जाने देता था। कभी वो रश्मि के पीठ को हाथ लगाता, कभी गालों पर। रश्मि को मनोहर का ये व्यवहार थोड़ा बचकाना लगने लगा, पर वो शर्म के मारे मनोहर को कुछ नहीं बोलती थी। और एक दिन रेशमा मनोहर की मां के साथ अस्पताल गई हुई थी और ये दिन मनोहर के लिए बहुत ही अचूक था। और उसने रश्मि को अपने कमरे में बुलाया और कहा, रश्मि मेरा सर दर्द कर रहा है, तुम मेरा सर दबा दो। और रश्मि मनोहर का सर दबाने लगी और तभी मनोहर रश्मि के साथ छेड़छाड़ करने लगा। उसने रश्मि के हाथ पकड़ लिए और उनको चूमने लगा। तभी रश्मि ने झट से अपना हाथ मनोहर से छुड़ाया और बोली, जीजा ये क्या कर रहे हो, मैं आपकी छोटी साली हूँ। और इस बात पर प्रतिक्रिया देते हुए मनोहर ने कहा, साली हो तभी तो ऐसा कर रहा हूँ, साली आधी घरवाली होती है, इतना तो हक है मेरा। और ये बात बोलकर मनोहर ने रश्मि को कशकर अपनी बाहों में भर लिया। मनोहर के होठ रश्मि के गले पर थे।
वो अपनी गर्म गर्म सांसों से रश्मि के गले को सहला रहा था और रश्मि सहमी सी चुप खड़ी थी। रश्मि की चुप्पी ने मनोहर का हौसला और बढ़ा दिया और मनोहर उसके जिस्म को बुरी तरह चूमने लगा और उसकी तारीफ करने लगा। रश्मि मजबूरी थी। एक तो बड़ी बहन का पति उसके साथ ऐसा कर रहा था, ऊपर से वो कुंवारी थी। बहन को बताती भी तो क्या रेशमा बंद आंखों से मनोहर पर भरोसा करती थी। वो कभी यकीन नहीं करती कि उसका पति उसकी बहन के साथ इतनी गंदी हरकत कर सकता है। इसीलिए रश्मि भी चुप रहकर अपने साथ जुल्म सहती गई। मनोहर ने रश्मि के साथ संभोग करने के लिए अपने कपड़े उतार लिए। तभी रश्मि ने मनोहर को कुछ बहाना लगाकर मना कर दिया और रात को संगम बनाने को कहा। मनोहर की तड़प अब और ज्यादा बढ़ गई। उसने रात आने का इंतजार किया और रश्मि को जाने को कहा। अब रात का समय भी आ गया और मनोहर के हवस का शैतान फिर जाग गया और उसने इशारा करते हुए रश्मि को खाली कमरे में आने को कहा और रश्मि दूसरे कमरे में आ गई। अब मनोहर रश्मि के जिस्म के साथ छेड़छाड़ करने लगा और उसके होठों पर अपने होठों को रगड़ने लगा। तभी रश्मि झिलमिला गई और मनोहर से दूर हट गई। मनोहर कामुकता से भरपूर भरा हुआ था और उसने रश्मि के बदन को जकड़ लिया और अपने शरीर की गर्मी से रश्मि के शरीर को सेंकने लगा। मनोहर ने रश्मि को नीचे जमीन पर लिटा दिया और अपनी मर्दाना ताकत का अनुभव कराने लगा। तभी कमरे के बाहर से एक आवाज आई और मनोहर सटपटा गया और अपनी लुंगी संभालता हुआ छुपने के लिए भागा। तभी रश्मि ने दरवाजा खोल दिया और अपनी बहन के गले लग गई और तेज तेज रोने लगी। कमरे के बाहर रेशमा खड़ी थी, जिसको देखकर मनोहर पानी पानी हो गया। मनोहर एक दिखावटी इंसान था, जिससे उसकी पत्नी उस पर अंधों की तरह विश्वास करती थी। अगर रश्मि अपनी बहन को मनोहर की सारी सच्चाई बता देती तो वो उस पर कभी यकीन नहीं करती और बहन बहन के संबंध में दरार आ जाती। इसीलिए रश्मि ने मनोहर का असली चेहरा अपनी बहन को दिखाने के लिए ये सब खेल खेला और मनोहर का पर्दाफाश कर दिया। अब मनोहर रेशमा के सामने लज्जित हो गया था और रेशमा के पैरों में गिरकर माफी मांगने लगा। माँ बाप की इज्जत बचाने के लिए और दुनिया का मुंह बंद करने के लिए रेशमा ने मनोहर को माफ तो कर दिया। दोस्तों, ऐसी ही औसम KAHANIYA पढ़ने और सुनने के लिए हमारे चैनल AWESOME KAHANIYA को प्लीज़ लाइक करना और अपने खूबसूरत दोस्तों के साथ शेयर करना और सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।